हेलो फ्रेंड्स, मैं गीता। आज मैं आप लोगों को sonndhamaloti फूल का प्लांट का बीज लगा के बताऊंगी और कैसे लगाते हैं, चलिए मैं दिखाती हूँ। ये मैं एक छोटी सी पॉट में इसके बीज ला के रखी थी। ये पीले रंग का है और कई रंग में भी पाए जाते हैं, सफ़ेद, गुलाबी। तो मैं इस बार पीला वाला लगाऊंगी। तो ये इसके बीज थोड़े अंकुरन हो गए हैं, थोड़ी बरसात का पानी गिर के एक बीज और दो तीन चार बीज अच्छे हैं। तो इस बीज को मैं लगाऊंगी और जब इसमें फूल आएंगे उसको भी आपको वीडियो में इसी में दिखा दूंगी। तो देखिए इसके बीज ऐसे होते हैं, काले काले, जैसे पपीता का बीज होता है, बिल्कुल उसी तरह का बीज होते हैं ये sonndhamaloti जो होती है उसके फूल के बीज। तो इसको लगाने के लिए ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं, आप सिर्फ नॉर्मल गार्डन सॉइल ले लें, खाद नहीं चाहिए इसके बीज को अंकुरन कराने के लिए। अगर आप चाहें तो इसको कोकोपीट में भी आप बन लगा सकते हैं इसके बीज को। तो देखिए एक जो प्लांट है बन गया है अंकुरन छोटा सा, तो उसको मैं छोटे में लगा दे रही हूँ। उसमें एक ही प्लांट रखूँगी क्योंकि वो पहले से हो गया है, तो एक ही प्लांट रहने से अच्छा होते हैं। और दो तीन बीज है, इसके लिए मैं थोड़ी सी बड़ा ग्रो बैग ली हूँ, इसमें थोड़ी ज़्यादा मिट्टी है, तो इसमें मैं चार बीज को लगाऊंगी, तीन या चार को, और इसको मैं लगा के थोड़ी सी पानी दूंगी। आप लोग भी सेम ऐसा ही करें। और मिट्टी जो है बरसात की वजह से गीली है, ये वीडियो मेरा पहले का है बरसात के मौसम का, तो गीली मिट्टी में लगा के थोड़ी सी पानी दे दूंगी। पानी दे के इसको आप छायादार जगह में रख दे दो से तीन दिन। उसके बाद जब अंकुरन हो जाए तब इसको आप फुल सनलाइट में रखें, पूरी धूप में, तब ये अच्छे से खिलते हैं, अच्छे से प्लांट बनते हैं। तो देखिए मैं जब इसके बीज लगाई थी, ये छोटा वाला प्लांट था जो अंकुरन अपने आप से हो गया था, उसी है, उसी का प्लांट है ये। ये छोटे से पॉट में ग्रो बैग में है। तो इसमें आप फ्लावर देख सकते हैं, मैं कोई खाद नहीं डाली हूँ कुछ भी, जो मिट्टी लगाई थी उसी में ये फ्लावर दे रहा है, जो छोटा पॉट, छोटा ग्रो बैग में था वो। तो ये जो sonndhamaloti है, 4 o' clock भी बोलते हैं, mirabilis jalapa भी बोलते हैं इसके नाम, और कई सारे नाम हैं इसके। तो इसके लिए ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं है। मैं प्लेन गार्डन सॉइल में लगाई थी, इसी में ये फूल दे रहा है। देखिए तीन अंगुल के बराबर मैं इसमें मिट्टी डाली हूँ। अब मैं इसको रिपोर्ट करूँगी थोड़े दिन बाद। मैं अभी शाम के वक्त में आप लोगों को दिखा रही हूँ क्योंकि ये फूल शाम का वक्त में ही खिलती है, इसीलिए चार बजे शाम को खिलती है, इसको 4 o' clock भी कहा जाता है। तो इसको आप ऐसे नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगा के उसके बाद जब रिपोर्ट करेंगे तो बड़े पॉट में करें, आठ इंची बारह इंची का। ये देखिए इसमें एक ही कलर में, एक ही प्लांट में दो कलर है, पीला और गुलाबी। और इसमें मैं चार बीज लगाई थी, चारों हो गए हैं अच्छे से, लेकिन इसमें ज़्यादा प्लांट है इसलिए इसमें ज़्यादा फ्लावर है नहीं। और मैं जो छोटे ग्रो बैग में लगाई थी उसमें एक प्लांट है तो उसमें ज़्यादा फ्लावर है, और मैं इसमें कोई खाद नहीं डाली हूँ। आप इसको आप अगर रिपोर्ट करते हैं ये मैं आपको जब बीज लगाई थी उससे करीब डेढ़ से दो महीना बाद का ये वीडियो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ और ये रात का वक्त का वीडियो है, इसीलिए ऐसी दिख रही है। तो आपके बीज अगर अंकुरन हो गए हैं, थोड़े बड़े हो गए हैं या तो ऐसे ही फूल दे रही है तो आप रिपोर्ट करते हैं। उसके लिए आप सिक्सटी परसेंट मिट्टी लीजिए और फोर्टी परसेंट गोबर का खाद या वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं। वैसे तो ये बिना खाद का ही चल जाती है। देखिए, मैं सफ़ेद सादा मिट्टी में लगाई थी और ये मिट्टी बिल्कुल सूख गई है, इसी में फिर भी ये फ्लावर दे रही है। मैं थोड़ी सी पानी देके इसको रख दूँगी और दो चार दिन बाद मैं इसको रिपोर्ट करूँगी, थोड़ी सी खाद दे दूँगी। ये बिना खाद का भी फूल दे रही है। फ़िलहाल मेरे पास कोई पॉट नहीं है, इसीलिए मैं रिपोर्ट नहीं दिखा पा रही हूँ। आप लोग वैसे ही रिपोर्ट करें, सिक्सटी परसेंट मिट्टी ले और फोर्टी परसेंट कोई भी खाद ले ले, या तो आप थर्टी परसेंट भी ले सकते हैं। और देखिए, ऐसे इसके नीचे जो प्लांट होते हैं उसके नीचे बल्ब बनते हैं, आलू नुमा बन जाते हैं और ये बहुत ही बड़े बड़े हो जाते हैं। जब आप ज़मीन में लगाते हैं इसके साइज़ बहुत ही बड़े हो जाते हैं और इसी बीज की वजह से ये प्लांट बहुत दिन ज़िंदा रहती है। और ये गर्मियों का फूल है, इसको पूरा फुल सनलाइट चाहिए, इसको पूरा धूप में रखे और गर्मियों के दिन में ये बहुत अच्छे से खिलती है। तो आप इसको जहाँ पे ज़्यादा धूप हो उसी जगह में रखें। इसके बीज करीब आधा फीट लंबे हो जाते हैं जब ये मिट्टी में रहती है, आधा फीट एक फीट। पॉट में रहने से आप कितने बड़े होंगे, मैं पॉट में लगाई नहीं हूँ, पहला बार लगाऊंगी। और मिट्टी में मेरे पास बहुत सारे हैं और इसके फूल हल्के हल्के खुशबू देती है और आप इसको पूरे सनलाइट में रखें, धूप में रखें। और अगर आप पॉट में लगा रहे हैं तो उसके नीचे का ड्रेनेज सिस्टम अच्छे रखें ताकि इसके नीचे पानी ना जम जाए, इसका ध्यान रखें। Bye friends, thank you.